1990 में सताम हुसैन ने कुवेट के उपर हमला बोल दिया। लोगों को भारी जानमाद का नुपसान उठाना पड़ रहा था। वैसे में बारत सरकार में इंद्र कुमार गुजराल जो मिनिस्ट्री अब एक्स्टेर्नल एफेर्स में थे उसे सताम हुसैन के पास भेजा। इंद्र कुमार गुजराल जाते हैं सद्दाम हुसैन से मिलते हैं अपने ज्वायन सेक्रेटिर के फाजियन के साथ और सद्दाम हुसैन से बुजारिस करते हैं कि उन्हें भार्तियों को महां से निकाल लेने की अनुमती दी जाए। कि अप्रवासी भार्तियों को महां से कैसे निकाला जाए हलो फ्रेंड्स मैं हूँ ओपी सिंग और आप देख रहे हैं फिल्में बजबी तोपी इस सब्जेक्ट के ओपर हिंदी में एक फिल्म मनें थी बॉलीवुड में एर लिट जिसमें अच्छे कुमार ने यहां में इसमें रंजीट कात्या का थिर्दार में एक मिधा इंधाक्ट हकीकत में जो क्या्रीट करें गर्ळी दो लोगों कि चरित्र को मिलाा यह वे उस्में ऊक मैठील ने जिससे सनी मैथ्यू के नाम से भी जाना जाता है और दूसरा हरवजन सिंग वेटी दोनों भी बड़े ही रसुपदार कोईत के लोग थे इन दोनों को मिला करके दोनों के कैरेक्टर को मिला करके एक कैरेक्टर तैयर के अडिया फिल्म के लिए बोतार अंजीर कात्याल का और इन दोनों में काफी कोर्सिस की काफी मदद की तन मन धन से कि भारतियों को सुरक्षित वहां से निकाला जा सके इस दरम्यान उन्हें को तकलीव ना हो लेकिन सिर्फ ये दो लोग ही नहीं थे और भी बहुत सारे लोग थे और इसका जो ग्रेडिड जाता है ये दुनिया की के द्वारा इंडियन एलाइस के द्वारा इस इवक्वेशन की क्रेडिट जिन लोगों को जाती है उसमें इंडियन इंबैसी जिनोंने लोकल बस प्रोवैडर से बात करके दो हजाद किलोमेटर दूर जितने भी सर्राथी थे उनको अम्मान पहुंचाया बसरा और बगदाद के रास्ते और अम्मान से ही अम्मान जो की जॉर्डन में है अम्मान से ही इंडियन एयरलाइस की फ्लाइट आनी थी और सब को लेके वहां से इंडुस्ताइन इसका सबसे ज़्यादा क्रेडिट सवनी मैंथियो को जाता है उसका इनाम ज़्यादा लिया जाता है क्योंकि उन्होंने बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत की लेकिन उसके अलावे के पी फादियन जोकी जॉएंट सेकेटरी थे गल्फ डिविजन Ministry of External Affairs के उसके अलावे और भी बहुत सारी लोग थे सनी मैथ्यू, केपी फादियान, हरवजन सिंग, वेधी जोकी पेशे से एक आर्किटेक्ट थे और उनका बहुत रसूप था सरकार महां की सरकारों के साथ में भी और कैप्टन भीजे नायर, माइकल मसेरन हास, एर इंडिया के रिजिनल डारेक्टर, जिसके काम के तारीफ स्वेम अच्छे कुमार नहीं की है अगर इसका नाम मैं नहीं लूँ तो ये उनके साथ नाइंसाफी होगी, उसके साथ के टीपी मेनन, के पी फाबियान में लिखा है कि के टीपी मेनन, जो कि एक लोकल रेसिडेंट है, कुवेट के, उन्होंने भी काफी मदद की, इन सारे भारतियों को बसों में बिठा करके, आप सोच सकते हैं, लगबख एक लाग सक्तर हजार लोगों को कुवेट से निकाला गया, इतने सारे लोगों को एक साथ निकाला नहीं जा सकता, आप सोची कितनी सारी भसे लगी होगी, उनको टेंटों में रखने के लिए, इसकी थोड़ी बहुत जलक आपको एक लिफ फिल्म में मिलती है, जहां लोग हतास हो जाते हैं, कुछ लोग, और सनी मैठ्यू के साथ बि इधर कुमार बुजरान ने, केपी फाबियन ने, सनी मैठ्यू ने, हरवजन सिख बिदी ने, कैप्तन विजय नायर ने, माइकल मसरेन हास ने, जो विजिनल डिरेक्टर है एर इंडिया के गल्प के, इन सब लोगों ने मिलके किया, जिनोंने बिना थके, बिना रुके, इत के लिए तो तालिया बसती, बनती है, और एक धिगुल भी बनती है, ओके फ्रेंड्स, अगर आपको इए वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीजिसे लाइक, शेयर और सब्स्क्राइब पीजिए, थांक्यू पर वाचिए, थांक्यू पर वाचिए